आप हमें कह रहे हो जोड़ तोड़ की राजनीति, हॉर्स ट्रेडिंग वगैरह वगैरह। भैया हम पर तो हॉर्स ट्रेडिंग का एक गलत आरोप लगा है, इन्होंने तो पूरा अस्तबल बेच खाया है। कांग्रेस ने पूरा का पूरा अपना अस्तबल बेच खाया है, उसको कोई नहीं पूछता है जी। हमारा क्लेम करने का अधिकार था, इसलिए हमने क्लेम किया थे किया था। गैर लोकतांत्रिक तरीके से सारे विधायकों को पांच सितारा होटल के अंदर बंद किया, इसके कारण विधायक अपनी जनता का संपर्क न कर पाए, और अगर जनता का संपर्क करते तो निश्चित रूप से उनको जनता का मूड भी मालूम पड़ता और जनता की इच्छा भी मालूम पड़ती और जेडीएस को बीजेपी को समर्थन करना पड़ता। हमने क्लेम इसलिए किया कि कांग्रेस के खिलाफ मैंडेट था, हम कांग्रेस के खिलाफ लड़ने वाली सबसे बड़ी पार्टी थे। हम आशा करते थे कि जो लोग कांग्रेस के खिलाफ लड़े हैं, खंडित जनादेश है, वो हमारा समर्थन करेंगे, इसलिए हमने कांग्रेस मैंडेट अपना क्लेम किया। अगर ये लोग अपने विधायकों को पांच सितारा होटल के अंदर, फाइव स्टार होटल के अंदर बंद न करते, गर्मियों से बचाने के लिए और स्विमिंग पूल में नहाने के लिए खुला छोड़ते, तो जनता ही उनको बता देती कि वोट कहां डालना है। अगर उनको विजय का जुलूस भी निकालने देते ना, विजय का जुलूस, तो जनता बता देती कि वोट कहां डालना है। गोवा और मणिपुर में हमने जब क्लेम किया तब कांग्रेस ने सबसे बड़ी पार्टी के नाते क्लेम नहीं किया था। कांग्रेस के लोग आराम कर रहे थे और इसलिए राज्यपाल के पास और कोई चारा नहीं था, हमें न्योता दिया और हमने सफलतापूर्वक बहुमत को पार किया है। राजनीति के अंदर हमने जनता से मैंडेट मांगा था, सबसे बड़ी पार्टी हम थे। बाकी दलों ने तय करना था कि मैंडेट, जनता के मैंडेट को तोड़ना है या अपने नेताओं को मानना है या अपने नेताओं को मैंडेट को मानना है। वहां पीडीपी सबसे बड़ी पार्टी थी, उसका हमने समर्थन किया है क्योंकि फ्रैक्चर्ड मैंडेट था। यहां जेडीएस सबसे बड़ी पार्टी नहीं है, ना कांग्रेस सबसे बड़ी पार्टी, सबसे बड़ी पार्टी हम है। तो हमने फ्रैक्चर मैंडेट में सबसे बड़े मैंडेट का सम्मान किया था। राहुल गांधी जी को पूछ भी सकते हैं, शायद उन्होंने कांग्रेस का इतिहास नहीं पढ़ा होगा, आप लोग सिखा सकते हैं उनको। गोवा में एक चुनाव हुआ था जिसमें कांग्रेस पार्टी को पूरा प्रचार करने के बाद जीरो सीट मिली, एक भी सीट नहीं।
और उसके बाद में क्या जादू हुआ कि, कि प्रताप सिंह राणे ने दल बदल करा गो, गोवा गोमांतक पार्टी से और कांग्रेस की सरकार बनी। जिस पार्टी को एक भी एमएलए नहीं चुनकर आया, उसकी भी सरकार कांग्रेस ने पांच साल तक चलाई है। सारे कांग्रेसियों ने अपना इतिहास समझना चाहिए और देश को समझाना चाहिए, और हम तो अब समझाने का काम करेंगे ही कि इनको जानिए जरा, क्योंकि वो अपना इतिहास नहीं देखते। मेरे पास ये सूची है, तीन सौ छप्पन की पचास सरकारें कांग्रेस ने गिराई है। किस मुंह से कांग्रेस लोकतंत्र का बात करती है, जिन्होंने लाखों लोगों को बिना किसी दोष से जेल में डाल दिया, जिन्होंने प्रेस के मुंह पर ताले बंद दिए, वो कांग्रेस आज लोकतंत्र की दुहाई दे रही है। एक अच्छा परिणाम आया है, कांग्रेस की लोकतांत्रिक संस्थाओं में श्रद्धा बढ़ गई है। अब उनको सुप्रीम कोर्ट अच्छी लगती है, अब उनको ईवीएम भी अच्छा लगता है, अब उनको चुनाव आयोग भी अच्छा लगता है। ये आधे अधूरे विजय से अच्छी लगने लगी है। ये अच्छाई का हम स्वागत करते हैं और चाहते हैं कि जब हारे तब भी ये सारी चीजों को वो याद रखें। मैं, मैं ज्योतिषी नहीं हूं भैया, अभी तो एक बार छोड़े वो बस,
मिश्रा।
अभी तो छोड़ा ही नहीं है। और, और हंसिए मत भैया, बहुत गंभीर बात है।
मनोज मिश्रा जनसत्ता।
अभी, अभी तो इतने दिन होने के बाद भी उनको विजय जुलूस निकालने नहीं दिया है, और इसमें आप लोगों को कुछ गैर, गैर लोकतांत्रिक नहीं लगता है कि सारे विधायकों को उन्होंने होटल में अभी भी इस सेकंड तक बंद कर कर रखा है, छोड़ा नहीं है। जिस क्षण उनको छोड़ेंगे जनता उनसे जरूर हिसाब मांगेगी। ऐसा मेरा मानना है कि भैया हमने तो आपको इसलिए वोट नहीं दिया था कि कांग्रेस की सरकार आ जाए।